नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का YT Education में। और आज सुबह 9 बजे ये आपका आपके लिए वीडियो है केमिस्ट्री साइंस से, यानी कि रसायन विज्ञान से कुछ प्रश्न हैं। 50 प्रश्न हैं आपके लिए यहाँ पे और छाछठवां सेट है ये आज का आपका, ठीक है। सामान्य ज्ञान में जीएस में अक्सर ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, आपके प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर हैं वहाँ से भी कलेक्ट करके कुछ क्वेश्चन लाया हूँ मैं। चलिए लगाते हैं सेट को, देखते हैं कि आप में से कितने लोग यहाँ पे 20 क्वेश्चन सही कर पाते हैं। 20 का टारगेट दिया है मैंने, सही सही बताइएगा कितने लोग कितना उत्तर सही किए हैं, ठीक है। 20 से लेके 25 तक का एक कट ऑफ है, लेकिन 20 क्वालिफाइंग है समझिएगा आज के इस टेस्ट में। general science का ये Top 50 क्वेश्चन है दोस्तों, आपके लिए लेकर आया हूँ। लेकिन उससे पहले जो भी मेरे भाई बंधु चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है आपके लिए ये रहा दोस्तों, गुब्बारों को उड़ने के लिए काम में लाई जाने वाली जो गैस है वो कौन सा हम लोग उपयोग करते हैं? ये आरआरबी में पूछा गया है प्रश्न, एएलपी में भी पूछा गया है। क्योंकि ये सुबह का वीडियो जो है आपके जितने भी ट्वेल्थ लेवल की परीक्षाएं होती हैं उसके रिगार्डिंग सेट करके लाता हूं मैं। तो जितने भी ट्वेल्थ लेवल के एग्जाम होते हैं जैसे कि आरआरबी, ग्रुप डी, एनटीपीसी, जितने भी है ना, आपका SSC हो गया, बिहार SSC हो गया, हर एक सेक्टर से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनेगा। चलिए फटाफट आंसर देना शुरू कीजिए, टाइम ज़्यादा वेस्ट मत कीजिएगा। 15 से 20 मिनट के अंदर ये 50 क्वेश्चन खत्म कर देना आज आपको। चलिए आंसर कीजिएगा, helium is the right answer. बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हो अगर सी उत्तर कर रहे हैं तो। क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं दोस्तों। अलसी की खल, अलसी की खल आप लोगों ने नाम सुना होगा केमिस्ट्री में, रसायन विज्ञान अगर पढ़े होंगे तो। जी हाँ, निम्नलिखित काम में आती है। चलिए, धोने के काम में, पशुओं को खिलाने के काम में, नवजात को खिलाने के काम में या पटाखों के भरने में। उत्तर जिनका बी हो रहा है यहाँ पे, उत्तर सही कीजिएगा, पशुओं को खिलाने में हम लोग अलसी की खल का उपयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू थ्री पे चलते हैं। रंग बंधक वह पदार्थ है जो, रंग बंधक वह पदार्थ है जो, जी हाँ, आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। बिल्कुल ए कर लीजिएगा उत्तर, कपड़ों के रंग पक्का करने के काम आता है ये रंग बंधक, नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से जहरीली पदार्थ तंबाकू का मुख्य घटक क्या होता है? चलिए क्वेश्चन इजी है लेकिन 20 क्वेश्चन सही नहीं हो पाएगा बहुत लोगों से, ठीक है। मैं सबका तो नहीं बोलूँगा क्योंकि बहुत लोग यहाँ पे इंटेलिजेंस भी होंगे और अच्छे खासी तैयारी भी कर रहे होंगे, लेकिन विज्ञान का मतलब है कि ज्ञान का हो जाना, इसलिए यहाँ पे क्वेश्चन के आंसर कर जाना आप लोग, ठीक है, सही सही, ठीक है, आंसर कीजिएगा दोस्तों। निकोटीन का उपयोग होता है, ठीक है, मुख्य घटक निकोटीन होता है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 5 पे चलते हैं दोस्तों। चलिए फटाक से आंसर कीजिएगा। चाय तथा कॉफी का मुख्य क्रियाशील घटक है, चाय तथा कॉफी का भी एक मुख्य घर जो है क्रियाशील घटक है।
बिल्कुल याद रखिएगा, caffeine is the right answer. Coffee में, जी हाँ, चाय में वैसे निकोटीन पाया जाता है, है ना, लेकिन कैफीन की मात्रा भी पाई जाती है, इसलिए दोनों ही है यहाँ पे नाम, तो सी कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। पेंसिल लेड जो होता है निम्नलिखित से बना होता है। देखिए पेंसिल का जो लेड होता है, आप लोग घर में पेंसिल से पढ़ाई जो किए ही होंगे, है ना, बचपन में, तो ये जो हमारा लेड होता है, ये जो पोर्शन होता है ये लेड का, है ना, ये तो लकड़ी का बना हुआ था, ऊपर से जो रहता है इसका कवर, लेकिन जो अंदर पेंसिल रहता है वो जो लेड होता है वो किसका बना रहता है? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ, ग्रेफाइट का बना होता है, ठीक है। और लेड ऑक्साइड जो बोल दिया गया है यहाँ पे, ऑप्शन एक सी दिया गया है, इस पे भी ध्यान दीजिएगा, क्योंकि पेंसिल का लेड जो है वो ऑक्सीकरण करके ही बनता है, ठीक है। वैसे ग्रेफाइट का ऑक्सीकरण करके ही बनता है, तो लेड ऑक्साइड भी यहाँ पे अगर ऑप्शन दिया है तो कंफ्यूज करने के लिए दिया है, लेकिन यहाँ पे अगर सिंपल पूछा जाए लेड किसका बना होता है तो आप ग्रेफाइट लगा सकते, आंसर सही कर सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। किसी भी तंत्र के जल के निष्कासन के प्रक्रम को क्या कहते हैं? किसी भी तंत्र के जल के निष्कासन के प्रक्रम को कहते हैं, बताइए जल्दी से बताइए। यहाँ पे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा गया है, यह प्रश्न SSC सीएचएसएल में पूछा गया है। जी हाँ, चलिए निर्जलीकरण किनका उत्तर आ रहा है भाई? यहाँ पे हाथ उठा देंगे जल्दी से। C is the correct answer. Question number eight पे चलते हैं दोस्तों। लकड़ियों के जलने से निकलने वाली मुख्य गैस कौन सी है? देखिए क्वेश्चन आपको लग रहा हो ना कितना आसान है, बहुत बार पूछा गया प्रश्न है सब, कम से कम दस साल में तो लगातार कितनों बार पूछा गया ये सारे प्रश्न हैं, ठीक है। तो इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं। तो विज्ञान से खेलना सीखिए, क्योंकि क्वेश्चन रिपीट अगर होते हैं सबसे ज़्यादा तो साइंस के ही क्वेश्चन होते हैं, और खासकर उसमें रसायन विज्ञान के। बिल्कुल कार्बन डाइऑक्साइड का होता है दोस्तों, सी बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं आप लोग यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। सबसे बुरा वायु प्रदूषण होता है किससे होता है दोस्तों? सबसे बुरा यानी कि सबसे ज्यादा, बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड से। जी हाँ दोस्त कर लीजिएगा, D is the right answer. Question number दोस्तों टेन पे चलते हैं। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला एनसीएल स्थित है। चलिए ये तो थोड़ा जीके का क्वेश्चन हो गया, लेकिन बता दीजिएगा क्योंकि रसायन से ही रिलेटेड क्वेश्चन है। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला है आपका महाराष्ट्र में। जी हाँ नोट कर लीजिएगा, पूना जो कि महाराष्ट्र का एक शहर है। C is the right answer. Question number eleven पे चलते हैं दोस्तों। पेट्रोलियम पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? जल्दी से आंसर करेंगे। बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं आप लोग यहाँ पे, अवसादी सैलों में पाए जाने वाला ये पदार्थ है, ठीक है, पेय, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चलते हैं। नाइट्रोजन की अधिकतम मात्रा निम्नलिखित पदार्थ में पाई जाती है। चलिए आंसर कीजिएगा। नाइट्रोजन की अधिकतम मात्रा निम्नलिखित पदार्थों में पाई जाती है।
जी हाँ, ये आपके लिए ये मॉक टेस्ट है, ठीक है, आपके लिए डिस्क्रिप्शन टॉपिक नहीं है, ये आपके लिए सिर्फ एक टेस्ट है जो कि आपको यहाँ देना होता है रोज सुबह के नौ बजे हमारे साथ जुड़ के। आंसर कीजिएगा दोस्तों ए यूरिया, आंसर हो जाएगा ए यूरिया, नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे चलते हैं दोस्तों, थोड़ा सा क्वेश्चन बड़ा है, इसको मैं जूम आउट कर देता हूँ। किसी बंद कमरे में कोयला या चारकोल का जलना घटक होता है क्योंकि, चलिए आंसर कीजिएगा, किसी का बंद कमरे में कोयले या चारकोल का जलना घटक होता है क्योंकि इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड जैसी जहरीली गैस का उत्पन्न होना संभव होता है। जी हाँ, आंसर ए कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर चलिए फोर्टीन पे चलते हैं। आभूषणों को बनाने समय सोने में मिलाई जाने वाली धातु कौन सी होती है? देखिए इन चार ऑप्शन में तो बहुत कम कुछ दिया गया है, लेकिन जिसका उपयोग होता है वो तांबा, ठीक है, लेकिन पीतल भी मिलाया जाता है कहीं कहीं आभूषणों में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे चलते हैं। साबुन बनाने के लिए कास्टिक सोडा को निम्नलिखित में से के साथ किसके मिलाया जाता है? साबुन बनाने के लिए कास्टिक सोडा को निम्नलिखित में से किसके साथ मिलाया जाता है? बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं आप लोग, उत्तर कर रहे हैं यहाँ पे लीन सीड का तेल यानी कि अलसी का तेल। जी हाँ, नोट कर सकते हैं, B is the correct answer. भारी जल में, देखिए भारी जल डी टू होता है ना, यहाँ पे याद रखिएगा। जी हाँ, क्या होता है तो देखिए अगर हाँ सिंपल जल की बात करें है ना, जो जल हम लोग पीते हैं एच टू ओ है ना, उसमें हाइड्रोजन होता है, लेकिन भारी जल में होता है डी टू ओ, यानी कि डी क्या होता है दोस्तों, तो ड्यूटेरियम होता है, डी ड्यूटेरियम होता है, ठीक है, सी आंसर कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह पे चलते हैं। पीवीसी प्लास्टिक विनाइल क्लोराइड से बनती है, इस प्रक्रिया का नाम क्या है? देखिए ये आप लोग दिनचर्या में ये उपयोग होने वाली चीज़ें हैं, पीवीसी प्लास्टिक का उपयोग उपयोग करते होंगे तो विनाइल क्लोराइड से बनता है ये पीवीसी का जो प्लास्टिक है। इस प्रक्रिया में किसका नाम है, मतलब इस प्रक्रिया का नाम क्या है इसका, ठीक है, तो बताइएगा बहुलीकरण, B is the right answer. Okay, next question देखते हैं सत्रह के बाद अठारह। पॉलीथीन का औद्योगिक उत्पादन निम्नलिखित में से बहुलीकरण के द्वारा होता है। पॉलीथीन का औद्योगिक जी हाँ उत्पादन निम्नलिखित में से बहुलीकरण के द्वारा होता है, इसमें लोग किसका उपयोग करते हैं? बिल्कुल याद रखिएगा एथिलीन के द्वारा। C is the right answer, note कर सकते हैं, C is the correct answer. Question number nineteen पे चलते हैं। प्राकृतिक रबर निम्नलिखित का बहुलक है। चलिए जो रबर हम लोग प्राकृतिक रबड़ का बात करें जिसकी यहाँ उपज भी होती है, ठीक है, ये किसका बहुलक है? बिल्कुल याद रखिएगा आइसप्रीन का। C is the right answer. Okay, note कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं दोस्तों। मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, क्या पाया जाता है?
वैसे यहाँ पे ऑक्सीजन होता तो वो आंसर करते हैं आप लोग, ठीक है, लेकिन ऑक्सीजन दिया नहीं गया है। तो मानव शरीर में सबसे ज़्यादा होता है दोस्तों क्या, तो जल पाया जाता है। B is the right answer, ठीक है। और जल में आपको पता है कि ऑक्सीजन का भी मात्रा होता है, है ना, वो यानी कि ऑक्सीजन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, स्टेनलेस इस्पात बनाने के काम आने वाली धातुओं का युग्म क्या है? बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं अगर आप यहाँ पर उत्तर ए कर रहे हैं, क्रोमियम तथा इस्पात। देखिए वीडियो पसंद आ रहा हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर करिए यार दोस्तों, मैं अपने कम से कम अपने ग्रुप में शेयर कर दिया करें ये वीडियो कि आपके साथ आपके साथी भी जुड़ सके यहाँ पे इस क्यूज में, मॉक टेस्ट में। इतना कर, कर ही सकते हैं हम लोग जब आपके लिए इतना कर रहे हैं तो। जी हाँ, thank you. Question number twenty two पे चलते हैं। तिर्यकबद्ध बहुलक का उदाहरण है। चलिए ये आंसर कर दीजिए, तिर्यकबद्ध बहुलक का उदाहरण है बैकेलाइट का। C is the correct answer. Twenty three दोस्तों, एफ बी ए रंजक होता है, निम्नलिखित में रंगने के काम आता है। आंसर कीजिएगा ट्वेंटी थ्री का। F B F, F B A जो है, एफ बी ए जो है एक रंजक होता है जो कि कपास को रंगने में काम आता है। बी उत्तर सही कर लीजिएगा जिनका उत्तर सही आ रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, हर क्वेश्चन के लिए आपको मैं बता दूं एक नंबर और गलत नंबर के लिए आपको पॉइंट टू फाइव नंबर काटे जाएंगे, इसलिए सोच समझ के आंसर कीजिएगा। यहाँ पे चौबीस का उत्तर क्या होगा दोस्तों? एस्पिरिन, ठीक, ठीक है, ये एक संश्लिष्ट दवा है एस्पिरिन, ठीक है, C is the right answer. Question number दोस्तों ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित के एसिटिलीकरण से हीरोइन बनाई जाती है। हीरोइन एक दोस्तों आपको जहरीली कह सकते हैं, एक कह सकते हैं या फिर नशीली पदार्थ होती है जो कि सेवन करते हैं लोग नशेड़ियों, जो नशेड़ी होते हैं। इसमें किसका उपयोग होता है? बनाई जा सकती है बिल्कुल इसको मॉर्फिन के जरिए, बिल्कुल B is the right answer. और एसिटिलीकरण के जरिए यहाँ पे ये प्रोसेस होता है। ट्वेंटी सिक्स पे चलते हैं। सबसे पुराना पीड़कनाशी क्या है? सबसे पुराना पीड़कनाशी क्या है? बिल्कुल निकोटीन है। C is the correct answer, note कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, रासायनिक तौर पर जल है। देखिएगा बीस क्वेश्चन से ज़्यादा अगर कोई पार कर गया तो सही सही बताइएगा हमें, क्योंकि आपका यहाँ पे आंसर जो है चेक किया जा रहा है कितने लोग यहाँ पे कितना सही कर रहे हैं आंसर, ठीक है। जिसका ट्वेंटी पार होगा उसके नाम जरूर लिए जाएंगे, ठीक है। मैं के लिए चेक हो रहा है यहाँ पे आप लोगों का सही सही उत्तर जो लोग दे रहे हैं, ठीक है। और क्वेश्चन बताने से, आंसर बताने से पहले, है ना, ट्वेंटी सेवन का आंसर कीजिएगा। रासायनिक तौर पर जल है एक ऑक्साइड है, बिल्कुल बी करेक्ट है आंसर जिसका आ रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, न्यूक्लिक अम्ल में पाए जाने वाला, जी हाँ, न्यूक्लिक अम्ल में पाए जाने वाला क्या है?
बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं अगर आप कर रहे हैं नाइट्रिक अम्ल। A is the right answer. Question number 29, अपमार्जक बनाने के लिए आमतौर में से प्रयोग किया जाने वाला एल्कोहल क्या है? अपमार्जक बनाने के लिए आमतौर से प्रयोग किया जाने वाला एल्कोहल है लॉरेल अल्कोहल। नोट कर सकते हैं, B is the right answer. ये क्वेश्चन पूछा गया था SSC सीजीएल में, ठीक है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है वहाँ के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी पे चलते हैं। प्लिंट कांच में होता है, ये भी क्वेश्चन सीजीएल में पूछा गया है। प्लिंट कांच में क्या होता है? लेड क्रोमेट होता है। D is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट थर्टी वन, अपवर्जन शब्द निम्नलिखित वैज्ञानिक द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत से संबंध रखता है। अपवर्जन जो वर्ड है ये निम्नलिखित वैज्ञानिक के द्वारा प्रतिपादित किया गया था, इनका नाम था पाउली, ठीक है। A is the right answer. Thirty two पे चलते हैं। स्टाइरिन नामक रसायन का उपयोग निम्नलिखित उद्योग उत्पादन में होता है। चलिए आंसर कीजिएगा। स्टायरिन नामक रसायन का उपयोग निम्नलिखित औद्योगिक उत्पादन में होता है। आंसर कीजिएगा C plastic. C is the right answer, note कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, देखिए कल का वीडियो नहीं गया था इसलिए क्षमा चाहते हैं आप लोग से, मैं बार बार कह रहा हूँ, है ना, और कुछ कारणों से नहीं आ पाया था, लेकिन ये वीडियो रोज़ चलता रहेगा। इसके अलावा कुछ नए अपडेट होने वाले हैं आपके चैनल पे, तो प्लीज़ चैनल पे बने रहिए आप लोग, है ना। थर्टी थ्री, पीपरमिंट का तेल से प्राप्त होने वाला यौगिक जो कि औषधि के रूप में कारगर है। बिल्कुल आंसर कीजिएगा दोस्तों, it's a B menthol. B menthol is the right answer, note कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, कृत्रिम रेशम का निम्नलिखित नाम भी है। कृत्रिम रेशम का निम्नलिखित नाम भी है, क्या नाम है इसके अलावा? रेशम को हम लोग कहते हैं रेयान। जी हाँ दोस्तों, आंसर ए हो जाएगा, जिनका उत्तर ए आ रहा करेक्ट है। थर्टी फाइव, रासायनिक रूप से सफ़ेद स्पिरिट क्या होता है? रासायनिक रूप से सफ़ेद स्पिरिट होता है पेट्रोलियम हाइड्रोकार्बन का मिश्रण। A is the correct answer, note कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे चलते हैं। ताम्र पिशाच नामक शब्द का प्रयोग निम्नलिखित धात्विक तत्वों को दर्शाने के लिए किया गया था। ताम्र पिशाच नामक शब्द का प्रयोग निम्नलिखित धात्विक तत्वों को दर्शाने के लिए किया गया था। कौन सा तत्व था? आंसर कीजिए आप लोग सभी, जो भी लोग वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट कीजिए आप लोग, जितने भी शेयर कर सकते हैं और लाइक कर सकते हैं वो भी कीजिए, लेकिन आंसर भी कमेंट कीजिए। बिल्कुल nickel is the right answer, B is the correct answer. Next question है दोस्तों थर्टी सेवन, एक्वा रेजिया नाम निम्नलिखित का मिश्रण है। एक्वा रेजिया यह निम्नलिखित का एक मिश्रण है जो कि एच सी एल तथा एच एन ओ थ्री के द्वारा मिश्रित होता है। आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे थर्टी एट, अमोनिया का व्यावसायिक उत्पादन जिस प्रक्रम द्वारा किया जाता है उसे क्या कहते हैं?
अमोनिया का व्यावसायिक उत्पादन जिस प्रक्रम के द्वारा किया जाता है उसे कहते हैं हाबर प्रक्रम। नोट कर सकते हैं, C is the right answer. जी हाँ, C is the correct answer. Next question है दोस्तों थर्टी नाइन, रासायनिक तौर पर इंटरफेरॉन है, क्या है ये इंटरफेरॉन? बिल्कुल डी कर लीजिएगा यहाँ पे उत्तर। जी हाँ, फ्लोरिक निकृत हाइड्रोकार्बन है, D is the correct answer. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे चलते हैं। चूना पत्थर खनिज का मुख्य घटक निम्नलिखित है। चूना पत्थर खनिज का मुख्य घटक है, इनमें से कौन है? देखिए चूना पत्थर का यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट कहते हैं, आप सभी को पता होना चाहिए। अगर आप उत्तर बी कर रहे हैं तो आंसर आपका सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पे चलते हैं। हशीश नामक एक ड्रग्स होता है जो कि निम्नलिखित वृक्ष के फूलों से बनाया जाता है। जी हाँ, किस वृक्ष के फूलों से बनता है ये हशीश? बिल्कुल B is the right answer, hemp के वृक्षों से बनाया जाता है हशीश नाम का एक ड्रग्स, जिससे दवाएं भी बनती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, मैग्नीशियम, जी हाँ दोस्तों नोट कर लीजिएगा, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का दूध का रासायनिक तौर पे निम्नलिखित क्या होता है? जी हाँ, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है वो, ठीक है, आंसर डी कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे फोर्टी थ्री, कैंसर के लिए प्रसिद्ध चमत्कारी दवा टेक्सोल निम्नलिखित पेड़ से निकाली जाती है। चमत्कारी दवा बोला गया है क्योंकि अगर पहले स्टेज में पता चल जाता है कैंसर है तो इस दवा से आपको सुधार किया जा सकता है। ये है दोस्तों ये, ठीक है, वाई ई डब्ल्यू, इसको नोट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन बड़े शहरों के वायु को प्रदूषित करता है? बड़े शहरों में ये वायु प्रदूषण का एक कारण है। ये क्वेश्चन पूछा गया है बीपीएससी में भी। बिल्कुल उत्तर कीजिएगा lead, B is the right answer, note कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, आवर्त सारणी की दीर्घ रूप निम्नलिखित में, जी हाँ, फलस्वरूप में तत्व गुणधर्म पर आधारित होता है। चलिए आंसर कीजिएगा। चलिए परमाणु संख्या, D is the right answer, note कर लेंगे, D is the correct answer. Question number forty six पे चलते हैं। सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? आंसर कीजिएगा, वैद्युत संयोजिक बंधन बनता है, B is the correct answer, जिनका भी उत्तर आ रहा है। और देखिए प्लीज़ आप लोगों से एक बार फिर रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों ग्रुप में भी, ताकि ये मोटिवेशन आपके लिए बना रहे और रोज़ वीडियो आपके लिए लेकर आता रहूँ। फेरिक ऑक्साइड लोहे का संयोजकता है, चलिए कितने में इसका कितना आयन जो है ये लगता है, तो फेरिक ऑक्साइड में हम लोग प्लस थ्री आयन का जो है ऑक्साइड का यहाँ पे लोहे का संयोजकता बता सकते हैं। आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फोर्टी एट, इलेक्ट्रॉन वहन करता है। नेक्स्ट है आंसर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन वहन करता है। जी हाँ, नोट कर सकते हैं, A is the right answer. चलिए एक यूनिट ऋणावेश में आंसर ए हो जाएगा दोस्तों, नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 49, किसी तत्व के गुणों के प्रदर्शित करता है। किसी तत्व के गुणों को प्रदर्शित करता है परमाणु क्रमांक, नोट कर लेंगे, आंसर ए हो जाएगा। और आज का आखिरी प्रश्न है कि किसी तत्व के परमाणुक भार को किसमें व्यक्त किया जाता है। चलिए तो आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे इट्स ए एम यू में इसे हम लोग डिनोट करते हैं। ठीक है, आंसर डी हो जाएगा। तो देखिए 20 मिनट भी नहीं लगा और आपके ये 50 क्वेश्चन खत्म हो गए और आपका कितना उत्तर यहाँ पे सही आया इन 50 प्रश्नों में, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से बता दें। तो चलिए दोस्तों आज की इस सिनेरियो में आप हमारे साथ बने रहें, इसका तहे दिल से धन्यवाद। लेकिन एक इन्फॉर्मेशन और दे दूं कि जो भी मेरे भाई बंधु हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो हमें अनअकैडमी बीपीएससी पर जाकर भी करंट अफेयर का सिनेरियो सुबह के 4 बजे देख सकते हैं, जो कि रोज़ का डेली का करंट अफेयर दिया जा रहा है। वो आपके 66 बीपीएससी के में काम आ सकता है। करंट अफेयर वहाँ पे आपको कुछ और भी टॉपिक दिए जाएंगे हमारे द्वारा, जो कि आप लोग वहाँ पे हमें भी ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, सुबह के 4 बजे वाले वीडियो में अनअकैडमी बीपीएससी सर्च कर लीजिएगा और वहाँ पे जाके हमें ज़रूर ज्वाइन कीजिए, उस वीडियो को देखिए। मैंने लिंक भी दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। ओके, तो आज के लिए इस वीडियो सिनारियो में इतना ही। विज्ञान से खेलने में कितना मज़ा आया ये हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएंगे। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।